ओम नमस्षिवाए तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है तो बहुत सारे मोहिनी मंत्र आप पहले ही जान चुके हैं और इनके जो रिजल्ट हैं वो भी काफी अच्छे आ रहे हैं तो आज उसी श्रंकला में एक और मंत्र में आपको दे रहा हूँ जो की आपकी जो भी कामना होगी उसको परिपूर्ण कर देगा मोहिनी मंत्र एक चमतकार है अगर ये सटीक तरीके से लग जाए तो इसके जैसा मंत्र नहीं है कई लोग ऐसे भी आता हैं जिनके लिए काम नहीं करता तो उनको चाहिए कि वो देखे त्रूटी कहां पर हुई है अन्यथा यहां पर इतने लोग हैं जिनके लिए ये मंत्र काम कर रहा है तो आप अपने विचारों पर भी ध्यान दे अपने आहार पर भी ध्यान दे उसके बाद देखेगा कि आप से कहीं गल्टी हो रही है और जिसको भी मुहिनी मंत्र लगाना हो वो एक महिने तक बिल्कुल सात्विक रहे कोई भी मास मदीरा का सेवन ना करे उसके बाद इसका प्रयोग करे और आप देखेगा कि पहले ही दिन से आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा यहां तक कि तो ऐसे भी केस आये हैं कि लोग कहते हैं कि पहली बार में उनको असर दिखाए तो मेरे भाईयों आपको करना बस इतना है कि इस पर पूर्ण विश्वास रखकर मंतर को कीजेगा और फिर देखेगा कि किस तरह से मोहिनी का जो है माया जाल आपके लिए काम करता है तो जो मेरा सबसे बहतरी मोहिनी मंतर है वो मैं अगर आपको बता रहा हूँ इससे कोई नुकसा नहीं है और अगर आपकी जो भावनाई हैं वो पवित्र हैं तो यू समझिए कि ये आपके लिए एक वर्दान है अगर आप डर करोगे तो ये काम नहीं करेगा बस आप इसको कीजे और फिर देखिए इसका असर कैसे होता है तो मंत्र है काला कलवा चौसट वीर मेरा कलवा भागा तीर जहां को भेजूं वहां को जावे मास मुझे कोचो कियावे अपना मारा आप ही खावे चलतवान मारू वहीं किछाती इतना काम मेरा ना करे तो तो ये तेरी मां का दूधराम इसके बाद जब आप ये मंत्र बोल लें इसके बाद आपको मन ही मन में या फिर जैसे भी आप चाहें वैसे आपको अपनी जो मनुरत है वो स्पष्ट करना होता है कि मुझे ये चाहिए जो भी फलास्त्री है या फिर जो भी पुरुष है उससे मेरा प्रेम हो जाए प्रेम प्रसंग बढ़ जाए या वो मेरे आधीन हो जाए कुछ ऐसा सा आपको इसके बाद बोलना है और उसके तरफ फूक मार देनी है अब कई लोग कहते हैं कि वो सामने नहीं आते तो क्या करें तो देखे ये तो आपको सामने जाना ही पड़ेगा आपको कोई भी ऐसा स्थान डूरना है जहांपर कि आप एक दूसरे को देख सके और उस स्थान पर जाकर जब भी आप देखें जैसे आज सुबह आपको देखें तो सुबह कर दीजिए बस एक बार करना है एक बार जब भी वो दिखें तो उसको देखते देखते आपको यह मंतर बोलना है और फूक मार दिनी उसकी तरफ यह नहीं कि उसको पता लगे जैसे छुटके से करना है सार कुछ और आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो यह दूरिया है यह दूर होने लग जाएंगी और आप इतने समीपा जाओगे कि आपको पता भी नहीं लगेगा लेकिन आप जब भी देखें उसे एक बार इस मंतर को पढ़कर बोल दीजेगा अगर आपमें एक दिन में पांच बार भी कर दिया तो भी कोई दिक्कत नी है लेकिन जब भी आपको दिखे आप एक बार इस मंदर को लगाईएगा और अगर कोई दिक्कत परिशानी आए तो मुझे कॉल के जगा 999-84-1625 पर धन्यवाद